दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे व्हीकल में इंश्योरेंस मैंडेटरी होता है। तो अगर हमारी कार हो, बाइक हो, उसका इंश्योरेंस हमें ले रखा होता है और अगर उसका कहीं एक्सीडेंट हो जाए तो हम तुरंत उस एक्सीडेंट के क्लेम के लिए lawyer को ढूंढते हैं। ऐसे में बहुत सारे हमें car accident lawyer मिलते हैं। तो अगर आप लोग भी लॉ की जॉब कर रहे हो और car accident lawyer बनना चाहते हो तो आज के इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि car accident lawyer kaise bane. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे comment करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग अभी क्या पढ़ाई कर रहे हो। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं कि car accident lawyer क्या होता है। दोस्तों, हमारे देश में बहुत सारे लोग व्हीकल में सफ़र करते हैं और आए दिन बहुत सारे एक्सीडेंट भी होते रहते हैं। ऐसे में अगर हमें कोई चोट आ जाती है या फिर वाहन को कोई नुकसान होता है तो उसके इंश्योरेंस के क्लेम करने के लिए हमें एक car accident lawyer की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इन हादसों को सुलझाने का काम एक car accident lawyer का होता है। ये टू व्हीलर और फोर व्हीलर के एक्सीडेंट के मामले को देखते हैं और हाँ, car accident lawyer को ही injury lawyer भी कहते हैं। तो अब जान लेते हैं कि अगर आप भी लॉ की तैयारी कर रहे हैं और accident lawyer बनना चाहते हैं तो कैसे बनेंगे। दोस्तों, car accident lawyer और injury lawyer दोनों एक ही प्रोफेशन है। आपको पर्सनल इंजरी lawyer बनने के लिए कोई अलग से पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि जो एलएलबी आपने की है उसी के अंदर ये आ जाता है। बस आपको इंश्योरेंस जैसे के विषय में नॉलेज होनी चाहिए और आप एलएलबी पास कर लिए हुए होने चाहिए, तो आप accident lawyer के रूप में काम कर सकते हैं। तो अगर आपने एलएलबी की पढ़ाई पूरी की है और अगर आप lawyer बन गए हैं तो और अगर आपको इंश्योरेंस के क्षेत्र में काफ़ी नॉलेज है तो आप खुद accident lawyer बन सकते हैं और लोगों के क्लेम निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे comment करें। दोस्तों, अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।